नमस्कार, आप देख रहे हैं news one eleven. मैं हूं आपके साथ खुशबू। बिहार महागठबंधन के घटक दलों के बीच सीटों के झगड़े में वामपंथी दल भी कूद गए हैं। समझौते में उन्हें कम से कम अस्सी सीटें चाहिए। फिलहाल चेहरे के विवाद से दूर रहते हुए सारे वाम दल सिर्फ राजद को हराने के मकसद से मैदान में इकट्ठा आने के लिए तैयार हैं। दरअसल राजद ने विधानसभा चुनाव में हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, राष्ट्रीय लोक समता पार्टी और विकासशील इंसान पार्टी की तुलना में वामपंथी राजनीति को तरजीह देने का संकेत देते हुए वाम दलों ने संयुक्त रूप से अस्सी सीटों की दावेदारी कर दी है। भाकपा और माकपा और माले की ओर से बिहार में भाजपा विरोधी एकजुट गठबंधन का प्रस्ताव दिया गया है। हालांकि इस पर महागठबंधन के मुखिया राजद की अभी कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। भाकपा माले के राज्य सचिव कुणाल के मुताबिक विधानसभा के पिछले चुनाव में हमारी पार्टी अकेली निन्यानवे सीटों पर लड़ी थी, जिसमें तीन उम्मीदवार जीते थे। महागठबंधन में शामिल होने पर कुछ सीटों की कुर्बानी देनी पड़े तो उसके लिए तैयार हैं, क्योंकि भाजपा विरोधी दलों की एकता आज की जरूरत है। शीर्ष नेतृत्व से लेकर नीचे की कतारों तक यह एकता बनी रहे ताकि निर्णायक लड़ाई लड़ी जा सके। माकपा के राज्य सचिव अवधेश कुमार भी राजद के खिलाफ विपक्षी दलों की एकजुटता पर जोर दे रहे हैं। उनका कहना है कि जरूरी यह है कि भाजपा विरोधी सभी दल एक साथ विधानसभा चुनाव लड़ें, जीत की गारंटी हो जाएगी। विपक्षी दलों की एकता के लिए राजद कांग्रेस को गंभीरता से सोचना चाहिए। महागठबंधन के तीनों दल हम, रालोसपा और वी I P वाम दलों के साथ चुनाव में जाना चाहते हैं। राजद ने भी वाम दलों के साथ रखने का पहले से ही मन बना रखा है। समाजवादी नेता शरद यादव भी इसके पक्ष में हैं। राजद के साथ भाकपा भी पुरानी दोस्ती है। वामपंथी दलों के नेताओं का कहना है कि विधानसभा में सीटों का सवाल अलग है। हम उम्मीद करते हैं कि एकता में यह सवाल बाधक नहीं बनेगा। भाकपा नेता सत्यनारायण सिंह भी मानते हैं कि वामपंथी दलों की एकता भाजपा नीत गठबंधन के हार के लिए जरूरी है। यह एकता सिर्फ चुनाव लड़ने तक नहीं होनी चाहिए, इसका प्रयोग जन विरोधी नीतियों के खिलाफ आंदोलन में भी हो। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए news one eleven के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।